एक, दो, तीन, चार और पाँच, मतलब इतने सारे mouse अलग अलग ब्रांड के अलग अलग प्राइस सेगमेंट के मैंने यूज़ करे हैं। तो सोचा चलो एक बना देता हूँ वीडियो जहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि 200 वाला mouse में क्या प्रॉब्लम होता है, क्या अच्छी बातें होती है, 1500 2000 तक के mouse में आपको क्या अच्छी चीज़ें मिलती है। तो वीडियो पूरा देखना, अच्छा लगेगा तो लाइक करना और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना पीसी रिलेटेड कंटेंट में अगर आपको इंटरेस्ट होगा। तो जो सबसे पहला mouse है दोस्तों, ये Zebronics का बहुत ही बेसिक mouse है, 200 250 के आसपास आपको मिल जाता है। अब देखो यार, इस mouse को खरीदते कौन लोग हैं? जिनके पास बजट काफ़ी कम होता है, to be very honest. Otherwise अगर आपके पास बजट ठीक ठाक है तो इसको मत खरीदना यार, इतना ज़्यादा लाइट वेट है, डीपीआई ये सब आप एडजस्ट नहीं कर सकते। ऐसे चलाओगे ना तो ऊपर से नीचे तक mouse का स्क्रॉलर को आने में ना बहुत टाइम लगेगा, तो यार दिक्कत आएगी आपको। तो इस वजह से अगर आपका बजट एकदम बहुत कम है, आप बस के नाम के लिए mouse खरीद रहे हो तो खरीद सकते हैं, रिकमेंडेड नहीं है, बाकी देख लेना, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा डीपीआई होता है ना तो आपका प्रोडक्टिविटी ज़्यादा हो जाता है। तो इसको हम साइड रखते हैं, ठीक है, दो ढाई सौ का है ये। इसके ऊपर दोस्तों ये जो HP वाला है ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, ये थोड़ा ज़्यादा फास्ट भी है, भारी भी है। यहाँ पर से आपको ये जो उंगली रखने का जो सपोर्ट होता है वो भी मिलता है। ये वायर्ड वाला है तो ध्यान में रखना। तीन चार सौ की कीमत में आपको मिल जाएगा, देख लेना अभी प्राइस क्या चल रहा है। और ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मैंने काफ़ी दिनों तक इसको यूज़ किया है, बट इतना ज़्यादा यूज़ किया हूँ कि इसका स्क्रॉलर ख़राब हो गया था, तो वो चीज़ है जो कि आपको थोड़ा देखना होगा। बाकी ठीक है, अगर आप यूज़ करते हो, बहुत ज़्यादा वीडियो एडिटिंग ये सब नहीं करते हैं तो इसको देख सकते हैं। I think basic use के लिए ना बहुत अच्छा रहेगा, मतलब अगर आप कोडिंग कर रहे हैं, इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, बहुत ही बेसिक सा एडिटिंग ये सब करते हो तो इसको देख लेना, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसको हम फिलहाल साइड रखते हैं। इसके बाद दोस्तों ये HP का अगेन वही सेम मॉडल आपको देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पर ना कोई भी वायर नहीं है। ऐसा मत सोचना कि मैंने वायर काट दिया है, ये वायरलेस वाला mouse है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि आपको बैटरी लगता है, इसी के अंदर डोंगल भी है, तो डोंगल को आपको निकालना पड़ेगा, एक्चुअल में निकलता नहीं है जब तक आप बैटरी को नहीं निकालोगे। तो इस तरीके का आपको डोंगल देखने को मिल जाता है। इस डोंगल को आप कनेक्ट करो, ब्लूटूथ के जरिए आप इस्तेमाल करो। बैटरी लगता है तो समय के साथ ये ख़त्म भी हो जाता है। और मेरे यूजर्स के हिसाब से यार तीन महीना चलता था, लेकिन मेरा दोस्त लोग था ना, जो रूममेट लोग था, उन लोग का यार लगभग आठ नौ महीना चल जाता था। क्यों? तो भाई लोग उतना एडिटिंग नहीं करता था, मैं बहुत ज़्यादा एडिटिंग करता था। एक एक वीडियो एडिट करने में मैं इतना स्ट्रोक्स की, की ये जो लगाता था ना कि इसी की वजह से बैटरी बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म होता था। तो ये एक परमानेंट सॉल्यूशन नहीं था मेरे लिए, क्योंकि यार जब भी एडिट करने गया बैटरी खत्म हो गया तो निकाल करके फिर क्या करता था पता है ना, इंडियन जुगाड़ मैं आपको बताता हूँ, आपको भी पता चल ही जाएगा क्या करता हूँ। जस्ट थिंक, इसको निकालता था, थोड़ा सा गर्म ऐसे करता था, फिर लगाता था, थोड़ा देर चलता था, ऐसे ही करता था। तो कॉलेज के दौरान ठीक था यार, कोई बात नहीं, बट ये मेरे लिए परमानेंट सॉल्यूशन नहीं था, तो इस वजह से मैंने फिर इसको स्किप किया। अदरवाइज ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, लगभग छः सात सौ की कीमत में I think मिल जाना चाहिए आपको, इसको डेफिनेटली आप देख सकते हैं, ठीक है।
अब इसके ऊपर के जो mouse है एक्चुअल में ये अलग से मैंने नहीं परचेस किया है, मेरा जो कीबोर्ड था उसी के अंदर ये mouse मुझे देखने को मिला था। आप चाहो तो इसी तरीके के कीबोर्ड के जो mouse आते हैं अलग से वो खरीद सकते हैं, जहाँ पर ब्रेडेड केबल होगा, गोल्ड प्लेटेड केबल होगा। इसके अलावा यहाँ पर आप डीपीआई ये सब एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन हाँ उसके लिए आपको लगभग 1200, 1500, 2000 रुपये खर्च करने पड़ेंगे। इसके ऊपर के भी mouse आते हैं, बीस बीस हज़ार तक के mouse आते हैं, बट चलो उसको हम अभी फिलहाल बात नहीं करते हैं, थोड़ा बजट में रहते हैं। तो ये है दोस्तों एंड स्पोर्ट की तरफ से आने वाला। अब देखो यार इसमें ना डीपीआई आप ये सब फटफट एडजस्ट कर सकते हैं, बट ये याद नहीं रखता, भूल जाता है, इसको भूलने की बीमारी है। तो एक्चुअल में होता क्या है कि आप एक पर्टिकुलर डीपीआई में सेट करके रखे हैं, आपने सिस्टम को ऑफ कर दिया, दोबारा ऑन करोगे तो ये रीसेट हो जाता है, मतलब स्टार्ट से स्टार्ट होता है, जो आपने सेट करके रखा वो इसको याद नहीं रहता है। तो इस वजह से अगेन मैं इसको यूज़ नहीं करता हूँ। अब जो मैं यूज़ करता हूँ वो है दोस्तों Zebronics वाला। तो Zebronics वाला में एक्चुअल में क्या है कि इसका स्क्रॉलर काफ़ी अच्छा है, जो बैक एंड फोर्थ बटन है वो अच्छे से काम करता है, भारी है, अच्छे से ग्रिप मिल जाता है, ब्रेडेड केबल है, तो इस वजह से मैं इसका ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ। तो समय के साथ साथ मैंने अलग अलग mouse यूज़ करा है, एक दो mouse और भी है लेकिन उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है, इस वजह से मैंने नहीं दिखाया। तो देखो यार इतने सारे चीज़ देखने के बाद आपको क्या समझ में आया, पता नहीं आपने क्या समझा, बट मैं आपको समझा देता हूँ अपने तरीके से। बहुत कम बजट है तो यार mouse बेहतर है कि आप मत खरीदो, मतलब जो मैंने आपको दिखाया दो तीन सौ रुपये का, और अलग अलग ब्रांड के भी आते हैं ना, उसमें आपको वो फील नहीं आएगा, टू बी वेरी ऑनेस्ट वो फील नहीं आएगा, कैफ़े वाला फीलिंग आएगा, कैफ़े में जाते थे ना वो वो वाले फीलिंग आएगी। तो इस वजह से अगर आप बहुत बेसिक यूज़ करना चाहते हैं तो 300 से लेके 500 के बीच के जो mouse आते हैं, खासकर Logitech का भी एक mouse है, वो मेरे पास अभी है नहीं, पता नहीं कहाँ रखा गया, कहीं गुम गया होगा, मुझे ध्यान में नहीं है, उसकी भी अनबॉक्सिंग मैंने करी थी, तो वो आप देख सकते हैं या HP वाला देख सकते हैं। डेल का भी आता है, बट डेल को थोड़ा सा मतलब वो हल्का था, मुझे मुझे जहाँ तक एक्सपीरियंस है वो हल्का था, तो वो मैं नहीं सजेस्ट करूंगा। तो दो सजेस्ट कर सकता हूँ अंडर 500, HP and Logitech. आप देख सकते हैं स्क्रीन पे प्राइसिंग दिख रहा होगा। दूसरा दोस्तों यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा बजट बढ़ाना चाहते हैं तो आप चाहो तो ये HP वाला देख लेना, कहाँ गया भाई ये HP, HP वाला, ये वाला देख लेना। अदरवाइज फिर एक Logitech का भी आता है, अगेन Logitech में भी आपको वायरलेस वाले भी मिलते हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं। और अदरवाइज अगर आपको नहीं चाहिए ना तो इस तरीके के जो अगर कीबोर्ड एंड mouse का कॉम्बो आता है ना वो आप देख लेना, वायरलेस में आपको बहुत अच्छा मिलेगा, लेकिन हाँ 1000 तक आपको जाना पड़ेगा। अदरवाइज आप चाहो तो इसको भी खरीद सकते हैं अराउंड 700 के आसपास। और इसके ऊपर अगर आपको देखना है जहाँ पर आपको गेमिंग करनी होती है, डीपीआई एडजस्ट करना है, बहुत ही फास्ट रिस्पॉन्स चाहिए, आरजीबी इफेक्ट चाहिए, ब्रेडेड केबल चाहिए, तो फिर आप 1200, 1400, 1500 वाला भी mouse खरीद सकते हैं, जो कि आप देख लो स्क्रीन में कुछ मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो इतने दिनों का एक्सपीरियंस के हिसाब से दोस्तों जो भी मैं सोच सकता था मैंने आपको दिखा दिया, क्योंकि mouse एक बहुत ही बड़ा और इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, खासकर अगर आप एक गेमर हो तो यार आपके लिए तो मस्ट है, डेवलपर हो तो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एडिटर हो तब तो यार बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है।
और क्या, सब चीज़ के लिए एक्चुअल में इंपॉर्टेंट है ही इन शॉर्ट। और अगर आप अपने लैपटॉप का जो ट्रैक पैड है उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ाना चाहते हैं तो अगेन आपको एक mouse ज़रूर खरीदना चाहिए। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया, अब नहीं लगता कि आपके मन में कोई डाउट होगा। और जो पंद्रह बीस हज़ार के बारे में मैंने आपको बताया था वो प्रो लेवल वाले के लिए होता है। देखता हूँ थोड़े पैसे आएंगे तो उसको भी खरीदा जाएगा, अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा अगर वैसा होगा कुछ तो। तो यही था दोस्तों, सारे यूजफुल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। अनकट टाइप के वीडियो मैंने बनाए थे, अगर आपको ये तरीके के वीडियो अच्छे लगते हैं तो कमेंट करके मुझे बता सकते हो। साथ ही साथ सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हुए हैं, जाओ देखो, खरीदो, अच्छा लगता है तो बता देना कौन सा आपको अच्छा लगा। और आपके मन में कोई डाउट अभी भी रह गया होगा तो कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा रिप्लाई दे दूंगा। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे जाके मुझसे पूछ सकते हो, फॉलो कर सकते हो, बात कर सकते हो, भाई भाई का कनेक्शन हो जाएगा। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए होंगे पीसी रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्ट है तो सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.